दोस्तों, हिंदू धर्म में सप्ताह का हर दिन अलग अलग देवी देवता को समर्पित होता है। इसी तरह बुधवार का दिन भगवान श्री गणेश जी को समर्पित होता है। वैसे तो हमेशा ही हर पूजन से पहले भगवान श्री गणेश का पूजन किया जाता है, लेकिन बुधवार का दिन भगवान श्री गणेश जी का प्रसन्न करने के लिए बहुत ही खास दिन माना जाता है। यह दिन भगवान श्री गणेश के साथ साथ बुद्धदेव और माँ सरस्वती को भी समर्पित होता है। शास्त्रों में बुधवार के दिन करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताए गए हैं। बुधवार के उपाय विघ्नों रहित कार्यों को पूर्ण करने के लिए किए जाते हैं, यानी कि किसी भी कार्य को निर्विघ्न पूरा करने के लिए बुधवार के दिन कुछ बहुत ही आसान उपाय किए जाते हैं। मान्यता है बुधवार के यह उपाय सारी इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। बुधवार के दिन कुछ बहुत ही आसान उपाय करने से भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त होती है और जीवन में आ रही सभी विघ्न बाधाएं दूर होती हैं। साथ ही बुध ग्रह के अशुभ प्रभाव भी दूर होते हैं और बुध ग्रह मजबूत होते हैं। बुधवार के दिन इन आसान से उपायों को करने से जीवन में चली आ रही धन संबंधी समस्याएं भी दूर होती हैं। भगवान श्री गणेश के साथ ही माँ लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं बुधवार के दिन करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय। दोस्तों, अगर आपके बुध ग्रह कमजोर हैं या बुध ग्रह के कोई अशुभ प्रभाव है तो आप बुधवार के दिन हरे रंग के वस्त्र पहनें। हरा रंग बुध देव का माना जाता है। बुधवार के दिन हरे रंग के वस्त्र पहनना बहुत ही शुभ माना जाता है। साथ ही इस दिन हरे रंग की वस्तुओं का दान करना भी, जैसे कि मूंग की दाल इत्यादि का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन गाय को पालक खिलाने से भी बुध ग्रह के शुभ प्रभाव प्राप्त होते हैं। हरे रंग के वस्त्र नहीं पहन सकते तो आज के दिन आप हरे रंग का रुमाल अपने पास अवश्य रखें। बुध ग्रह से जुड़े हुए दोषों को दूर करने के लिए, बुध ग्रह को मजबूत बनाने के लिए आप बुधवार की रात को एक बर्तन में शुद्ध जल भरें। ध्यान रखें, आपको तांबे का बर्तन लेना है। तांबे के बर्तन में शुद्ध जल भरकर अपने सिरहाने रख लें और अगले दिन सुबह उठकर सबसे पहले आप इस जल को ग्रहण करें। ऐसा हर बुधवार को करना चाहिए। ऐसा करने से बुध ग्रह से जुड़े हुए बुरे प्रभाव दूर होते हैं, बुध ग्रह मजबूत होते हैं और रोग दूर होते हैं। धन में बरकत के लिए बुधवार के दिन सबसे पहले आप किसी किन्नर को कुछ पैसे दान में दें, फिर कुछ पैसे उनसे उनके पास से आशीर्वाद के रूप में ले लें और उन पैसों को पूजा के स्थान पर रखकर धूप बत्ती दिखाएं और फिर हरे रंग के कपड़े में लपेटकर धन रखने वाले स्थान पर रख दें या अपने पर्स में रख लें। ऐसा करने से धन में बरकत आती है। ध्यान रखें, यह उपाय आपको बुधवार के दिन ही करना है। बुधवार के दिन करने वाला ये बहुत कारगर उपाय माना जाता है और किन्नर द्वारा दिए गए इस रुपए को आप सदैव संभाल कर रखें। ऐसा करने से धन की हानि रुक जाती है और धन संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त करने के लिए गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आपके बनते हुए कार्य रुक जाते हैं, कार्यों में कोई रुकावट आ रही है, तो बुधवार के दिन आप स्नान आदि करने के बाद भगवान श्री गणेश जी को गुड़ और धनिए का भोग लगाएं। भगवान श्री गणेश जी को गुड़ धनिए का भोग लगाने के बाद आप ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः मंत्र का जाप करें। इस तरह पूजन करने के बाद भगवान जी को आपने जो गुड़ और धनिए का भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। धनिए में आपको जो सूखा धनिया होता है उसका भोग लगाना है, धनिए के पत्ते का भोग नहीं लगाना। दोस्तों, इस तरह भगवान श्री गणेश का पूजन करने से भगवान श्री गणेश की कृपा से रुके हुए कार्य तुरंत बनने लगते हैं और शुभ फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर रुपए पैसे की किल्लत चल रही है या फिर आप पर बहुत सारा कर्ज है, कर्ज से मुक्ति पाने के लिए बुधवार के दिन आप यह आसान सा उपाय अवश्य करें। उपाय करने के लिए आप एक पान का पत्ता लें। अब इस पत्ते को गंगा जल या फिर शुद्ध जल डालकर साफ कर लें और इसे कपड़े से पोंछ लें। अब पान के पत्ते की चिकनी साइड पर आप एक फिटकरी का टुकड़ा रखें और इस फिटकरी पर एक चुटकी सिंदूर छिड़क दें। अब इस पत्ते में आप फिटकरी और सिंदूर को लपेट दें। पत्ते में लपेटने के बाद अब इस पत्ते को आप कलावे से बांध दें। फिर आप इसे अपने मंदिर में रख दें। इसे भगवान श्री गणेश जी के सामने रखने के बाद आप भगवान श्री गणेश जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। भगवान श्री गणेश को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। फिर आप भगवान श्री गणेश जी के सामने इस मंत्र का जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो गणपति कुबेर ये दिक्रो फट स्वाहा। मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो गणपति कुबेर ये दिक्रो फट स्वाहा। दोस्तों, यह भगवान श्री गणेश का कुबेर मंत्र है। इस मंत्र का जाप करने से भगवान श्री गणेश की कृपा से आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। जिन व्यक्तियों पर बहुत अधिक कर्जा है, आर्थिक परेशानियां बढ़ गई हैं, उन्हें रोजाना इस मंत्र का जाप करना चाहिए। इस मंत्र का जाप करने से कर्जा चुकाना शुरू हो जाता है, साथ ही धन के नए स्रोत भी बनते हैं। इस मंत्र का आप कम से कम ग्यारह बार जाप अवश्य करें। मंत्र का जाप करने के बाद जो पान के पत्ते में लपेटी हुई फिटकरी है, अब उसे आप उठा लें और भगवान श्री गणेश जी से धन संबंधी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें।
कर्जा उतारने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद बुधवार की शाम को इस पान के पत्ते को आप पीपल वृक्ष के पास ले जाएं और पीपल वृक्ष के नीचे, पीपल वृक्ष के पास इस पान के पत्ते को रखकर आप इस पर एक भारी पत्थर रख दें और सीधे अपने घर आ जाएं, पीछे मुड़कर ना देखें। और यह भी ध्यान रखें, यह करते समय कोई आपको टोके नहीं, वरना इस उपाय का फल निष्फल हो जाएगा। दोस्तों, यह उपाय आपको लगातार तीन बुधवार तक करना है। इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश जी की कृपा से कर्जा जल्द ही उतर जाता है और आर्थिक संकट भी टल जाता है। धन की हानि नहीं होती। यह कर्ज उतारने का और आर्थिक समस्या को दूर करने का बहुत ही असरकारक उपाय है। इस उपाय को कर इससे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। ध्यान रखें, संध्या काल के बाद जब आप पीपल वृक्ष के पास यह उपाय करने जाएं तो आप पीपल वृक्ष को स्पर्श ना करें। आपको यह पीपल की जड़ में नहीं रखना, जहां पीपल वृक्ष के पत्तों की छाया होती है आपको वहां रखना है। दोस्तों, बुधवार के दिन ज़्यादा से ज़्यादा हरे रंग की चीज़ें खानी चाहिए। हरे रंग की चीज़ें जैसे कि अमरूद, पालक, मूंग की दाल, कोई भी साग, हरे अंगूर, इस तरह की चीज़ें बुधवार के दिन खाने से बुध ग्रह से संबंधित दोषों से राहत मिलती है और बुध ग्रह मजबूत होते हैं। दोस्तों, बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश के साथ ही माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए सुबह उठकर स्नान करने के बाद भगवान श्री गणेश जी को शुद्ध घी और गुड़ का भोग लगाना उत्तम माना गया है। कहते हैं कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है और बिगड़े काम भी बन जाते हैं। बुधवार के दिन घर में गंगा जल का छिड़काव करना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहते हैं ऐसा करने से माँ लक्ष्मी घर में आती हैं। सभी परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश जी को सिंदूर चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से भगवान श्री गणेश जी की कृपा से सभी परेशानियों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, बुधवार के दिन यह आसान से उपाय कर इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.